दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel PK educator में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो छात्र शुल्क प्रतिपूर्ति से वंचित रह गए हैं, जिनकी शुल्क प्रतिपूर्ति नहीं आई है या जिनके फॉर्म में कोई भी गड़बड़ी है और scholarship उनको नहीं मिल पाई है सस्पेक्ट फॉर्म की वजह से, ऐसे छात्रों को एक और मौका दिया गया है समाज कल्याण विभाग की तरफ से। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है इस स्टूडेंट्स इस वीडियो में आप लोगों के लिए। वीडियो थोड़ी लेट हो गई क्योंकि मैं काफ़ी बिजी चल रहा था, तो इसलिए थोड़ा अपडेट देने में थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोगों के काम की वीडियो, तो आप वीडियो पे बने रहिएगा अंत तक। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप से जुड़ी किसी भी खबर को सबसे पहले पाने के लिए। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो न्यूज़ पर जाने से पहले आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोगों को यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट है, सबसे पहले इस वेबसाइट पर आपको प्रोवाइड किया जाता है, sarkarijob.co पर सबसे पहले अपडेट आता है, तो आपको इस पर नियमित रूप से विजिट करते रहना चाहिए। बहुत अच्छी वेबसाइट है, मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा आप लोगों को कि इस वेबसाइट के माध्यम से आप यूपी स्कॉलरशिप का कोई भी अपडेट पा सकते हैं। जैसे ही मान लीजिए आप ये वेबसाइट ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह की वेबसाइट ओपन होगी। इसमें आपको यहाँ पर नज़र आएगा यूपी स्कॉलरशिप चेक बैंक, तो यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक, या फिर यूपी स्कॉलरशिप स्टेटस 2019-20 यहाँ पर जो नज़र आए उस पर क्लिक कर देना है। आपको दो में से किसी टाइप पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यूपी स्कॉलरशिप से जुड़े सारे अपडेट्स आप वहाँ से पा सकते हैं। बजट की न्यूज़ भी आपको यहाँ से दी थी मैंने, कल के वीडियो में आपको दिखाया था। ये देखिए जी, ये देख लीजिए, स्टेटस देख सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट देख सकते हैं, अपनी scholarship चेक कर सकते हैं, यूपी स्कॉलरशिप का बजट देख सकते हैं। तो सबसे अच्छी वेबसाइट है यूपी स्कॉलरशिप के अपडेट्स के लिए, तो आप इस पर नियमित विजिट किया करिए। और चलिए अब चलते हैं न्यूज़ की तरफ। तो दोस्तों ये है आपके सामने न्यूज़, देख लीजिए। फीस प्रतिपूर्ति से वंचितों को एक और अवसर, राहत। सीएए के विरोध के कारण कई जगह बंद रहा था इंटरनेट, कई जनप्रतिनिधियों ने समाज कल्याण विभाग को बताया था। तो उस समय इंटरनेट बंद होने से कई छात्रों के फॉर्म्स जो है सस्पेक्ट से सही नहीं हो पाए थे, वेरीफाइड नहीं हो पाए थे। तो देखिए, प्रदेश के अनुसूचित जाति, जनजाति व सामान्य वर्ग के गरीब छात्र छात्राओं को फीस भरपाई और छात्रवृत्ति की सरकारी मदद उपलब्ध करवाने को प्रदेश सरकार ने एक और मौका दिया है। इनमें से ऐसे छात्र छात्राएं शामिल हैं जिन्होंने समाज कल्याण विभाग द्वारा पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार ऑनलाइन आवेदन भर दिए थे, मगर पिछले महीने नागरिकता संशोधन कानून को लेकर हुए विरोध प्रदर्शनों के दरमियान इंटरनेट बंद होने से इन छात्र छात्राओं से जुड़ा जरूरी डाटा शिक्षण संस्थान विभाग को समय से नहीं भेज पाए थे। ऐसे मामलों को लेकर कुछ सांसदों और जनप्रतिनिधियों ने समाज कल्याण विभाग को अवगत करवाया था कि उनके क्षेत्र के कुछ छात्र छात्राओं का डाटा इंटरनेट बाधित होने की वजह से शिक्षण संस्था के स्तर से अग्रसारित नहीं हो सका था। प्रमुख सचिव मनोज कल्याण कुमार सिंह के अनुसार इन मामलों पर विचार के बाद समाज कल्याण मंत्री रमापति शास्त्री ने छात्र हित में समुचित अवसर प्रदान किए जाने के निर्देश दिए हैं। इसी क्रम में समाज कल्याण विभाग ने अनुसूचित जाति, जनजाति व सामान्य वर्ग के वंचित छात्र छात्राओं के लिए नई समय सारणी जारी की है। इसमें ऐसा डाटा जो पूर्व में जिला छात्रवृत्ति स्वीकृत समिति पर लंबित रह गया है, उसके लिए विभाग की छात्रवृत्ति वेबसाइट खोली जाएगी। शिक्षण संस्थान 3 से 5 फरवरी के बीच ऐसे छात्र छात्राओं का पूरा ब्यौरा सत्यापित करके अग्रसारित करेंगे। 6 से 10 फरवरी के बीच NIC की राज्य इकाई में तय होगा बिंदुओं पर अग्रसारित ब्यौरे का परीक्षण होगा। 29 फरवरी तक जिला स्तरीय छात्रवृत्ति स्वीकृत समिति शुद्ध डेटा के बाबत निर्णय लेगी, स्वीकृत करेगी और 22 मार्च तक आप लोगों की scholarship और फीस वापसी आ जाएगी। वो डेट इसमें नहीं दी गई है, वो दूसरे न्यूज़पेपर में, चलिए आपको वो भी दिखा दें। तो ये दूसरी न्यूज़ है, अमर उजाला की ये न्यूज़ है, वो हिंदुस्तान की थी कि 20 मार्च को खाते में जमा हो जाएगी छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति। तो पूरा समय हमने आपको बता दिया है कि देखिए 20 मार्च को छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति जमा हो जाएगी। ये डेट आप फिर से उस देख सकते हैं, वही डेटें हैं। शिक्षण संस्थान 3 से 5 फरवरी तक विद्यार्थियों के विवरण का सत्यापन कर उसे अग्रसारित करेंगे। 11 से 16 फरवरी तक संदेहास्पद डाटा को कारणों सहित विद्यार्थी संस्था और कल्याण अधिकारियों के लॉगिन पर प्रदर्शित किया जाएगा। 11 से 16 फरवरी के बीच ऑनलाइन आवेदन में की गई त्रुटियों को ठीक कर आवश्यक दस्तावेज शिक्षण संस्थान में भी जमा करने होंगे। ठीक है, शिक्षण संस्थान 12 से 22 फरवरी के बीच विद्यार्थियों के ऑनलाइन दस्तावेज की हार्ड कॉपी और दस्तावेजों का संस्था के रिकॉर्ड से मिलान करेंगे। इस दौरान पुनः ऑनलाइन आवेदन प्राप्त कर और सत्यापित कर उसे अग्रसारित किया जाएगा। 20 मार्च तक जिले के कोषागार से ई पेमेंट के तहत विद्यार्थियों के बैंक खाते में छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति की राशि जमा की जाएगी। तो देखिए हमने दो न्यूज़पेपर से लेकर आपको पूरी न्यूज़ दे दी है, जो भी है अब आपको क्लियर हो गया होगा। तो जरा अगर आपका फॉर्म सस्पेक्ट है, कुछ भी गड़बड़ी रह गई है तो अंतिम मौका है, इस पर आपको चूकना नहीं है, अपना फॉर्म जो है वो वेरीफाइड करवा लेना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।